हाय फ्रेंड्स, burp में आपका स्वागत है। आज हम paneer chilli बनाएंगे।
पनीर को फ्राई करने के लिए सबसे पहले हमें बैटर तैयार करना है। उसके लिए मैंने एक बड़ा चम्मच चावल का आटा, एक बड़ा चम्मच मैदा, एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर,
आधा छोटा चम्मच गोल मिर्च पाउडर
और नमक स्वाद अनुसार लिया है। अब हम पानी डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे। मैंने यहाँ चावल के आटे का इस्तेमाल किया है, इससे पनीर crispy फ्राई होगा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई लम्स ना हो। हमारा बैटर रेडी है। अब हम पनीर को फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने गरम कढ़ाई में ज़रूरत के हिसाब से रिफाइन ऑयल लिया है। मैंने दो सौ ग्राम पनीर लिए है और उसे क्यूब शेप में काट दिया है। अब हम पनीर को बैटर में इस तरह डिप करके फ्राई करेंगे। ध्यान रहे, हमें मध्यम से तेज़ आंच पर बस गोल्डन होने तक फ्राई करना है। ज़्यादा लाल करने से पनीर हार्ड हो जाएगा, इसलिए हम इसे तेज़ आंच में पका रहे ताकि ये ऊपर से crispy और अंदर से सॉफ्ट रहे। इसे पलट कर पका लेंगे।
पनीर हल्का गोल्डन हो गया है, अब इसे निकाल लेंगे।
इस तरह हम सारे पनीर को फ्राई कर लेंगे। अब हम चिली सॉस बनाएंगे। उसके लिए मैंने कढ़ाई से तेल कम कर दिया है। अब बस एक ही बड़ा चम्मच तेल कढ़ाई में है। अब इसमें हम दो बड़े चम्मच बारीक कटे हुए लहसुन,
दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च,
एक कटा हुआ बड़ा प्याज और एक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। प्याज और शिमला मिर्च को मैंने क्यूब शेप में काटा है। इसे हम तेज़ आंच पर गोल्डन होने तक पकाएंगे। अब ये हल्का गोल्डन हो गया है। अब इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और आधा छोटा चम्मच गोल मिर्च पाउडर डालकर मिला लेंगे। अब इसमें एक बड़ा चम्मच सिरका, एक बड़ा चम्मच सोया सॉस, दो बड़ा चम्मच टमाटो सॉस, एक बड़ा चम्मच चिली सॉस और एक छोटा चम्मच schezwan sauce डालेंगे। यह schezwan sauce मैंने घर पे बनाया और इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर की है। आप बाज़ार का भी schezwan sauce इस्तेमाल कर सकते हैं। schezwan sauce paneer chilli के स्वाद को और भी बढ़ा देता है।
मैंने paneer chilli में हल्का स्वीट टच लाने के लिए एक टीस्पून हनी का इस्तेमाल किया है। आप चीनी भी डाल सकते हैं, पर ध्यान रहे कि हमें बिल्कुल थोड़ा ही डालना है।
अब हम एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर पानी में मिक्स करके डालेंगे। तेज़ आंच में ही अच्छे से मिला लेंगे। अब एक बड़ा चम्मच धनिया पत्ता और एक बड़ा चम्मच प्याज का पत्ता, जिसे हम स्प्रिंग ऑनियन भी कहते हैं, डालकर मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस ऑफ कर लेंगे और दो तीन मिनट बाद ही पनीर क्यूब्स डालेंगे। ऐसा करने से पनीर crispy रहेगा। ये मैंने पनीर क्यूब्स डाल दिया इसमें। अब अच्छे से इसे चला लेंगे। गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा मैंने यहाँ धनिया पत्ता और स्प्रिंग ऑनियंस डाला है।
Paneer chilli रेडी है, अब इसे सर्व करेंगे।
आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें।